जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम मानस ज्योतिष ज्ञान में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना ACHARYA RAJ MISHRA। तो मेरे tula rashi के प्यारे जातक जातिका, फिर से एक बार आप सबके लिए बड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर के उपस्थित हूं। सबसे पहले आपका धन्यवाद कि आप सबके लिए जो भी हम जानकारी डालते हैं आप लोग उसको उतना शेयर करते हैं, फॉलो करते हैं और उसी चीजों को देखते हुए मेरी सबसे पसंदीदा राशि में से एक है tula rashi, और मैं एक बहुत रिसर्च करके इस राशि पर आप सबको जानकारी देना चाहता हूं। तो फिर से जून का महीना किस प्रकार व्यतीत होने वाला है आपके लिए, इस पर हम चर्चा करने के लिए उपस्थित हुए हैं। लेकिन थोड़ी सी आपकी विशेषताएं, आपकी खासियत आपको बता दें और बता दें कि रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे रोज लाइव आते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट लाइव में कॉल करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो tula rashi, सत्यवक्ता, देवाराधन, देव आराधक। tula rashi के लिए रावण संहिता दो शब्द कहती है कि tula rashi का जो जातक या जातिका है वो सत्यवक्ता होते हैं या होती हैं। झूठ बोलना पसंद नहीं होता है, सत्य बोलना पसंद, तो सत्यवक्ता और हर कार्य में परमात्मा के ऊपर छोड़ना, परमात्मा की आराधना करके कार्य करना, देव आराधक। जनरली जो मैंने tula rashi के लिए महसूस किया है, जो मेरा रिसर्च कहता है, जब tula rashi के जातक जातिका की 35 वर्ष की अवस्था जैसे ही क्रॉस होती है तो भगवान में जो आस्था है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। इस प्रकार की परिस्थिति हमने देखा है। और आप अगर tula rashi को उठा करके देखेंगे भी, जो पुरातन लोग देखा है, स्वामी रामकृष्ण परमहंस की अगर बात की जाए tula rashi के रहे हैं। रावण की बात की जाए tula rashi का है, देवाराधक है, इसमें कोई दो राय नहीं, धार्मिक है। राम जी की बात की जाए, गुरु का बड़ा सम्मान करने वाले, हर कार्य में देव की आराधना करके करने वाले, ऐसे बहुत सारे नाम आपको मिलेंगे जो tula rashi के हैं और उनकी जो धार्मिकता की परिस्थिति को देखी गई है वो बहुत अच्छी देखी गई है। तो ये tula rashi की कुछ खास विशेषताएं हैं। हम बात करने जा रहे हैं कि 2023 का जून मंथ किस प्रकार व्यतीत होगा आपके लिए। तो साहब, आपके राशि स्वामी टेंथ हाउस में गोचर करेंगे और साथ में मंगल भी गोचर करेंगे। ये बहुत पॉजिटिव साइन है आपके लिए। सेवंथ हाउस में जुपिटर के साथ मरकरी होंगे, राहु होंगे, क्योंकि अभी तक केतु अकेले आपकी राशि में गोचर कर रहे थे और जो अभी तक की परिस्थितियां tula rashi के लिए पिछले कुछ समय से चल रही हैं वो बहुत पेनफुल चल रही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप हेल्थ प्रॉब्लम से जूझ रहे थे, मानसिक अशांति से जूझ रहे थे, बहुत सारी एंजाइटी, फोबिया, नेगेटिविटी से जूझ रहे थे और किसी भी कार्य को में सफलता आपको नहीं मिल रही थी। इस प्रकार की परिस्थिति हम tula rashi के लिए देख रहे थे। लेकिन क्योंकि इस माह जो परिस्थिति होने वाली है, बृहस्पति ऑलरेडी आपकी राशि में है, आपकी राशि सेवंथ हाउस में है, आपकी राशि को दृष्टि दे रहे हैं। बुध आपके सेवंथ हाउस में आकर के गोचर कर रहे हैं, जो कि इस राशि के भाग्येश हैं। तो इस माह आपका मान सम्मान बढ़ेगा, किसी अच्छी संस्था की तरफ से आपको पुरस्कार इत्यादि प्राप्त होगा। लोगों में आपकी रिस्पेक्ट होगी। जीवन साथी का स्वास्थ्य जो खराब चल रहा था वो बेहतर होगा। कार्य क्षेत्र में आपको अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। धन प्राप्ति के नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपकी लाइफ में होने वाला है वो है कि आपको अच्छी नौकरी मिलेगी। जैसा कि मैंने जो तुला राशि के बारे में महसूस किया है, जो मेरा रिसर्च कहता है, जो मैंने देखा है, वो ये परिस्थिति आपकी रही है कि आपने जीवन में स्थिरता बहुत कम देखी है। बहुत कोशिश करने के बाद भी हमेशा कार्य परिवर्तन करते रहना, हमेशा नौकरी में परिवर्तन होते रहना। कभी भी मैंने तुला राशि के जो जातक जातिका हैं, चर प्रकृति की राशि होने के कारण जीवन में स्टेबिलिटी जिसको कहा जा सकता है, जीवन में स्थिरता जिसको कहा जा सकता है, वो मैंने तुला राशि के लिए बहुत कम देखा है। तो मैं जानता हूं कि अभी भी आप एक ऐसी परिस्थिति में हैं कि जहां से यह समझ नहीं आ रहा है कि जीवन में आगे क्या होगा, कैसे होगा, प्रोफेशनल लाइफ कहां जाएगी, जीवन की क्या परिस्थितियां होंगी। तो इस महीने वो नौकरी आपको मिलने जा रही है जो आपके लिए अच्छी है। इस महीने वो शुरुआत आपके लिए होने जा रहा है जो आपके जीवन में एक सुंदर बदलाव लेकर के आ रहा है। तो कुल मिलाकर के ये परिस्थिति आपके लिए अच्छी है। लेकिन एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो इस महीने मुझे आपको बताना है, क्योंकि टेंथ हाउस में मंगल नीचस्थ होकर के गोचर करेंगे और शुक्र साथ में गोचर करेंगे। कार्य क्षेत्र पर अपने व्यवहार, अपने कैरेक्टर, अपने आचरण पर बहुत ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपके कार्य क्षेत्र पर किसी और के साथ आपके नाम को जोड़ दिया जाएगा जो आपके लिए बहुत पेनफुल होगा। तो अपने व्यवहार इत्यादि पर ध्यान रखेंगे। आप जानते हैं कि छोटे समय में सब कुछ बताना बहुत मुश्किल होता है, गागर में सागर भरने जैसा होता है। रात को इसीलिए रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे रोज लाइव आता हूं आपके सामने। आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और अपने विषय में जो भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या करना चाहती हूं कर सकते हैं। अब इस कार्यक्रम को यहां पर विराम देता हूं। मिलेंगे नए कार्यक्रम में आपके सामने। तब तक के लिए आप सबका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।